किसी सर्कुलर ट्रैक में एक cyclist जा रहा है तो क्या ज़रूरी है उसके लिए रोड को थोड़ा बैंक किया जाए? अरे खुद ही मुड़ जाओ, क्या दिक्कत है भाई। कार में मजबूरी है कि कार को टर्न करना है, बोले सब लोग उतर जाओ, ऐसे कार को उठाओ, हाँ रुक गई, हाँ चलो चलते हैं, ऐसे ले जाओगे तो सिर्फ बढ़िया धीरे से चलो। लेकिन cyclist तो अपने आप को बेंड कर सकता है ना। तो अगर कोई cyclist किसी टर्न में मुड़ना चाहता है तो उसको अपने आप को सेंटर की तरफ बेंड करना पड़ेगा। हमने देखा होगा जो मोटरसाइकिल के रेसर वगैरह होते हैं, ट्रैक चलते हैं तो कैसे झुकते हैं, तो बहुत स्पीड होती है तो मार बिल्कुल लेट जाते हैं, ठीक है। वही यहाँ कंसेप्ट है। कैसे, देखो ध्यान से। अब ये है आपका, ये तो ऐसे ही बना दिया है वर्टिकल हॉरिजॉन्टल। अब एक होता है कि अगर cyclist सीधे चल रहा होता है, मान लिया शायद सीधे आप जो है ये साइकिल आप चला रहे हैं ऐसे, ये आप हैं ऐसे ऐसे ही हैं, ये लीजिए, ठीक है। तो आपका वेट डाउनवर्ड काम करेगा ऐसे एम जी, और सड़क का रिएक्शन फोर्स ऐसे काम करेगा, ये दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर लेंगे। और जो आपका हैंडल है साइकिल का, उसमें आपने इधर पकड़ रखा है तो एक रिएक्शन फोर्स इधर, सॉरी रिएक्शन कह रहे हैं, और एक फोर्स इधर, ये दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर लेंगे। अगर साइकिल चलाएंगे तो ऐसे हैंडल पकड़ेंगे ना, तो इस वाले हैंडल का फोर्स इधर इधर, ये बैलेंस कर लिया, और आपका वेट और रिएक्शन फोर्स बैलेंस कर लिया। लेकिन मान लिया अगर cyclist किसी टर्न से मुड़ता है तो क्या होगा? तो देखिए उसको पहले तो डायग्राम बढ़िया बनाना पड़ेगा, जो कि बनना थोड़ा सा संभव ठीक है। ये साइकिल मुड़ गई, साइकिल का पहिया ऐसे दिखा दो, हम बना पाते नहीं लेकिन ऐसे छूतिया बना रहे हैं, ऐसे बना दिया। ये साइकिल का पहिया मुड़ गया और ऐसे ये साइकिल हो गई, और ये ऐसे आप यहाँ पर हैं, और आप भी तो टेढ़े हो जाओगे ना, तो आपको दिखा नहीं रहे हैं हम, कुछ नहीं दिखा रहे हैं। देखो ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर पहिया क्या करेगा, सड़क को ऐसे दबाएगा अंदर तरफ, और वर्टिकल से कितना झुके हैं आप साइकिल लेकर के, थीटा एंगल से ऐसे झुक गए हैं, ठीक है। और सेंटर किधर होगा, इधर की तरफ, इधर कहीं सेंटर ऑफ ट्रैक होगा। भाई आप जब कोई सर्कुलर में मुड़ते हैं तो जब सेंटर होता है उधर झुकते हैं, दूसरी तरफ झुकते हैं। अब पता चला ऐसे झुकना है, ऐसे झुक जाओगे, गिर जाओगे, या बड़ी स्पीड जा रहे हो और ऐसे मुड़ गए, ऐसे लो नहीं झुकेंगे तो गिर जाओगे, नहीं होता ऐसा, अभी गिर जाएंगे <laughs> लगा नहीं मैं तो ऐसे ही मजाक कर रहा था, मैं तो ऐसे ही तफरी क्या करता हूँ, हमको लगता थोड़ी है, वो लगता है। अब देखिए ये साइकिल का पहिया ऐसे ज़मीन को दबा रहा है ना, तो ज़मीन का रिएक्शन बिल्कुल ऐसे लगेगा नहीं लगेगा, तो ये रिएक्शन फोर्स काम करेगा साइकिल पर, नहीं समझे आप, एन मान लो, बहुत मानना हो क्योंकि रेडियस आर मानेंगे। तो अब देखिए ये हॉरिजॉन्टल, ये वर्टिकल, ये एंगल कितना होगा, थीटा होगा ना। तो एन का जो थीटा से लगा हुआ कंपोनेंट है वो क्या होगा, एन कॉस थीटा। वो क्या करेगा, इस cyclist के वेट को बैलेंस करेगा, यानी एन कॉस थीटा किसको बैलेंस कर रहा है, N cos theta M G को बैलेंस करेगा। और एन साइन थीटा किधर काम कर रहा है? इधर की तरफ, सेंटर की तरफ। तो सेंटर की तरफ जो काम करता है वो कौन होता है? सेंट्रीपिटल फोर्स, यानी कि एन साइन थीटा। अगर वो मान लेते हैं v is the velocity of cyclist, तो उसको m v square upon r provide करेगा। अब दोनों को डिवाइड कर दो, डिवाइडिंग इक्वेशन वन एंड टू। हमने वन एंड टू बोला है, वन बाई टू नहीं बोला है। हमको टेन लाना है तो पहले साइन वाला ऊपर लिखेंगे, N sine theta upon N cos theta is equal to M V square upon R into M G. तो ये कट गया, एम कट गया, तो tan theta is equal to V square upon R G. अब देखिए थीटा यहाँ फिक्स नहीं है कुछ, आर फिक्स है, रेडियस फिक्स है। रेडियस भी आप बदल सकते हैं, क्योंकि साइकिल चाहे तो दूर से आप टर्न करिए। आर देखिए अगर आर बढ़ा दीजिए तो थीटा कम करना पड़े, कोई दिक्कत नहीं। अगर आर बढ़ा दोगे तो ओवरऑल वैल्यू घट जाएगी ना। ये आपको वी बढ़ाना है तो आर भी बढ़ा दीजिए, आप दूर से टर्न कर जाइए, ठीक है। तो ये इस प्रकार से रिलेशन आएगा। आपको जो भी एडजस्ट करना हो, आपको वेलोसिटी बढ़ानी है थीटा बढ़ा दीजिए, आपको वेलोसिटी बढ़ानी है थीटा को कम रखना है तो आर बढ़ा दीजिए, दूर से टर्न करिए जा करके। अब दूर से जगह नहीं है तो चढ़ा दो किसी को साइकिल। बोले सर ने कहा तो ज़्यादा चला, बहुत लोग खड़े थे, बाइक चढ़ा दी दूसरे के ऊपर, कहने क्यों? और बोले सर, सर ने कहा था थीटा में नहीं चेंज करना है तो आर को बढ़ा दिया हमने तो थीटा कम हो जाए तो आर बढ़ाओ तो किसी को चढ़ा दोगे साइकिल। तो आपके पास जगह नहीं तो क्या करोगे, आपने थीटा को बढ़ा दोगे तो अपने आराम से साइकिल जो है मुड़ जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार से ये कंसेप्ट हुआ, ठीक।